हलो एब्रीवन वेल्कम टू सोचल फ्रेंड यूट्यूब चैनल हम डिसकस कर रहे हैं यहाँ पर टिपल सी कोर्स के बारे में और जैसा कि मैंने पहले डिसकस कर दिया है पुरा-पुरा फंडामेंटल के बारे में और इसके पहले जो जी यू आई आता है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस उसके बारे में मैंने डिसकस कर दिया है आप वह वीडियो जुरूर देखें उसके बाद यह मैं डिसकस करने जा रहा हूं MSWord ठीक है यहाँ वीडियो थोड़ा भी हो सकता है क्योंकि मैं explain करने वाला हूं आपको वह चीज़ फंक्शन आपको बाकाइदा समझ म में आएगा ठीक है ना चलिए लिखा है MSWord क्या होता है MSWord एक होता है word processing program ठीक है MSWord जो होता है word processing program होता है इसके file का नम होता है document और इसको develop किया है Microsoft company ने सेम करते MS corporation भी बोलते है और इस application software पूछाए कि MSWord किस टाइप का software है system software application software तो application software के वारे में जानना है तो जान लो इतना कि application software बोलते है third party company ठीक है ना होई कोची जानो which help to prepare various type of documents such as notice बनाना, application, report, books, assignment letter, management, report और call letter बनाना होना तो हम MSWord का इस्तमाल करते हैं ठीक है तो हम और feature को discuss करते हैं और जो MSWord होता है MSWord के MSWord का extension होता है उसको होता है .docx ठीक है ना होता है .docx ख्यालक मैं इस बात का और क्यों जो .docx होता है वो होता है 2003 का जो आपिस था उसके लिए था लेकिन जो latest वाला है अगर 2007 की भी हम बात करें तो उसका जो extension है .docx है ठीक है तो चलिए हम इसको दिखाते हैं कि किस option से आपको क्या करना है पहला लिखा हुआ क्लिप बोर्ड क्लिप बोर्ड से हम क्या करते हैं cut copy paste और forward printer का इस्तेमाल करते हैं जैसे क्या select करो किसी मेंटर को किसी मेंटर को selected मेंटर को हम क्या करते हैं copy कर सकते हैं उसके बाद हम उसको paste कर सकते हैं चाहें जितना ठीक है इसके बाद next देखो यह जो वोड आपको दिख रहा है डॉड डॉड टृ ट्री तिसको select करो cut मतलब होते हैं move select किया अब चाहते हूँ है इसको यहां पर पेस्ट कर सकते हो अब यहां पे ईस सेम ऐसा ही हो जाएगा ठीक है prac 17 में थpants उसको कुछ चाहिए उसके साप्लिक करना है अब यह कुश 52 आप दिया अब चाहते हो की सब हो जाए उस में उसमें प्लिक किया और अप्लाइ कर दो दिसके यह जैसा था यह जाएगा मतलबyl पूरी फॉर्मेंटिंग्ba कॉपी करता है और फार्मेटिंग किसे कहते हैं जिसे हमने उसे बोल्ड कर लिया है किसी भी टेक्स पर इंडरलाइन कलर भगर अड़ कर लिया उसको बोलते हैं फार्मेटिंग। इतना समय है इसका shortcut क्या होता है Ctrl Shift C गो Ctrl X से होता है Cut, Ctrl C से होता है Copy, Ctrl V से होता है कि पस्ट ठीके मैं इसका सॉटकर्ड करो एकलेशन बनाके एप्लोट किया है आप उस वीडियो चुरूर देखें अब देख। इसको बोलता है मैं लोग तीन नाम इसके हैं के इसके तीन नाम है, इसको select करो, यह style है, बुरा-बुरा, click करो, यह आपके पास से पूरे font है, आप चाहो, जिस font में add करना चाहो, click करो, add हो जाएगा, इसके बाद हो करते हैं, bold, किसी भी selected text को, तो different निखाने के लिए, heading बनाने के लिए, इसके बाद करते हैं, इसको बोलते है, groove, यहनि बढ़ा करना, और एक चीज़ क्या लगना, इसका जो default होता है, जब मों MS Word open करते हैं, तो default size कितना होता है, 11 होता है, और ऐसे बात करें, तो 8 minimum होगा, और जो maximum होगा, 72 होगा, क्या लखेगा, अगर इसको बढ़ाना चाहते हो, तो groove से आप चाहें, जितना बढ़ा सको, और sing से क्या करोगे, s h r i n case का पुरा नाम है, ठीके, इसके बाद इसको बोलते हैं, हम लोग change case, selected text पे apply करके, क्या होता है, यह upper case में कर देगा, याननि capital letter में कर देगा, जिए को यह word है, यह select है हमारे पस, लょग कर कियो, सब से small case में हो जाएगा, पर MARK का eis word हो जाएगा, यानि पहला जो letter का capital , बाकि Small हो जाएगा, तो इसको बोलते हैं change case, इसका shortcut की होता है shift के साथ F3 यह आपके exam में पूछता है कि change case करने के लिए हम shortcut की क्या इस्तेमाल करते हैं तो इसका shortcut की होता है सब shift के साथ F3 बटन यह होता है कि आप देखो धान से यहां तना हो गया इसको बते clear font clear format आपने कोई भी editing किया है इसको click करोगे तो जैसा starting में था वैसा हो जाएगा अब देख सकते हो इसके बाद देखो select किया हमने इसको में बड़ा किया हमने अब हम बात करते हैं select किया हमने इसको बोलते है underline अपने use कर लिया जोगो यह underline है किसी matter को highlight करना हो question paper बगरा बनाना हो dot dot का ठीके जिसमें आपको दिकाना fill and blank वाला कि यह सही है गलत है तो इन सब चीजों के लिए select करके आप dot का इस्तमाल कर लेना इसके बाद आप select करेंगे इसको बोलते stick throw का मतलब क्या हो जाता है जैसे कोई meaning wrong हो गया तो middle से text के middle से एक line को cross कर देना होता है जब आपको मालूम चलिए कि सही है अपने इसको cross को हटा दिया इसके बाद हम बात करेंगे आप देखो यहां पर next हम देखाते हैं यह clear formatting हो गया यहां पर ठीक है और अपने italic यूज कर लिया underline कर लिया stick throw यूज कर लिया अब बात करते हैं super script यह आपको दिख रहा है इसको बोलते हैं sub script इसको बोलते है super script तो sub script, super script की यूज करने के लिए क्या करोगे लिए पहले है sub script मतलब जैसे आपको लिखते हो s2o तो s2o में क्या करते हो जो 2 होता है 2 का आप select कर लेते हो select करने के बाद एक apply करोगे तो क्या होगा यह sub जैसा है नहीं जैसे आप subscription करते हो जो गठाने वाला वर्क होता है down portion में कोई formula लिखना हो तो आप इसका कर सकते हो अगर हम super script की बात करें तो क्या करोगे यहाँ पर select करते हो यहाँ पर select करने के बाद आप click करते हो super script के बासन नहीं आपने यूज कर लिया अब हम बात करते हैं इसको बोलते हैं text highlight color जिसे हम कोई book study करते हैं कोई अच्छा point मिल जाता है उसको highlight कर देते हैं यह text को highlight कर रहा है बदल्ब text को color नहीं कर करो को इसको कि फांट के लिए यह वाला चीज होगा इसके बाद यह क्या है इसको बोलते हैं लोग साइड करना है तो इसको एड कर सकते हो यह दोजाज साथ में नहीं है यह दोजाज 10 इसमें यह नया फीचर जुड़ा हुआ है ठीक है तो आपने यह जाना क्लिप बोड क्या होता है फॉर्ण क्या होता है आपको यह पुरा पुरा समझ में आगया है ठीक है आप दो कुछ समझना अच्छा चीज़ से अब हम बात करेंगे पारग्राफ इसको बुलेट नमबर आ पर मालों यह मेरे पास कुछ लिखे हुए है मैंने इनका चातों में बॉलेट चेंज करना देखो चेंज जाएगा मतलब इसका सिंबल हो दिखो द्यान से यह चेंज हो रहा है ठीक है एक और तरीका समझे इसको अब देखो त्यान से अब यह हम बात करें बुलेट नमबर की तो अब बुलेट नमबर लगाना हो और कोई कोश्चन पीपर बना रहो देखो ऐसे महां लिका हमने कि कोश्चन नमबर वन वाट इस कंप्यूटर और यहां पर चाहते हो चार आफशन तो आफशन लगाने के लिए बहुत यह आसान तरीका कोश्चन पीपर बनाना बहुत यह आसान है जी देखो लिका आफशन नमर एक लिका एलेक्ट्रोनिक मसीन डिवाइस से लिग दिया दो इंटर्पेस करें तो आट्रोमेटिक यह बढ़ेगा तीक है इस तरीके से आप कोश्चन पेपर भी आटपूट मशीन और इसमें से कोई नहीं ठीक है यह तरीका है अब बैक स्पेस करो एक और करो एक और करो आप लिखते हो कोश्चन नमबर टू ठीक है अब कोश्चन लिक हो कि इस तरह से से सेम प्रोसस्ट होगा ठीक है यहां से हम बुलेट नमबर के स्टमाल कर लेंगे तो को Alphabet उसका है यहाँ चार लगा दिया आप चाहत है इसको होगा है यह सब चीजी हम इंक्लूट कर सकते हैं है इसको भी बॉलत नमबर होता है इसको होता है फर्क थ्वास होगा क्या होगा देखो जयुत आओ हमने इसको select किया यहां पर article इसे कहानी के पात्र होते हैं अगर कोई आप drama रहा हो इसको हमने मैटर को select किया जान देना क्या होगा यह मैटर को adjust करता है हम ctrl M का भी इस्तमाल कर सके ctrl T का ठीक है अब आप दोगो next हमने दिखाना है यहां पर लिखा हुआ है यह हो गया अब हम बात करते हैं इनकी इनको बोलते है center alignment इतको बोलते है left right ठीक है इसको set कर लें आप इस वीडियो को लाइस तक देखना मैं तुब आप प्रेक्टिकल भी बताऊंगा इसको बोलते है left alignment कंट्रोल एल कंट्रोल इसे center alignment और कंट्रोल राइट से right alignment और कंट्रोल जेस्टिफाई कोई अगर मैटर प्रिंट करना होना तो पुरा लिखने के बाद उसको करके जेस्टिफाई कर लेना पूरा अच्छा पहला अगरा आप आता है ठीके यहां पर मैं एक फर्मला बता दो आपको अपको कोई डमी टेक्स ही है ना इसी करो करो लिखो रैंड और क्लोज इंटर आप डमी टेक्स में जाएगा आप इसका यूस कर सकते हो आपको लिखन इसका बाद हम बात करते हैं यहां लिखा हुआ लाइन इस प्रेसिंग जो सेंटेश हमारे पास है यह सेलेक्ट करो आप जाद इसमें तोब आप गैपिंग रहा है ठीके गैपिंग कैसा देखो यहां पर यहां पर यहां चल जाएगा लाइन की स्पेसिंग है अगर आपको अच्छा दिखाना है तो आप इस तरीके से दिखा सकते हो इसका बात करते हैं यहां पर लाइन कलर इसको होते हैं साइडिंग कलर यह लाइन कलर एक पैर अगर आगर को यह कलर कर देता है अगर इस चीज को हम लाइन बाद ने है तो क्या होगा है यह प्राट्रीक्लर लाइन कलिक होगा से लेकर दो अगरए इसको अगर मैं सक्षाब यहां लुढ़र यह लगा दो यह लाइद में म t लुक्राप्र तो बॉर्डर का भी इस्तिमाल कर सकते हैं, तो ख्या लगना, जहां हमने line break किया था, इसका क्या लग line हो जाएगा, एक paragraph को एक box में करता है, ये question पूछा करता है, बॉर्डर में कैसे हम apply करते हैं, तो जो एक line होता है, उसको एक paragraph में रखेगा, और पूरप paragraph होगा, उसको एक box में करेगा, इसके बाद देखो, यहां में लिखा है sword, sword में पूछा था, question triple C में, इस sword का use हम कैसे करते हैं, तो जिसके क्या लगना, अगर मैं लिख दूँ, यहां पर कुछ मैं लिख देता हूँ, कुछ data मेरे पास है, किसी का नाम A से शुरू हुआ, किसी का नाम D से शुरू हुआ, किसी का नाम E से शुरू हुआ, फिर किसी का नाम A से शुरू हुआ, इनमें कुछ मैं शिरी देता हूँ, जान देना इससे क्या होगा, A, B, C, इसको select करो, ascending और descending mode की बात हो रही है, सो सलेक किया और यहां लिखा है क्लिक कर इस पर एक बॉक्स आएगा यहां देखो डिसेंडिंग मोड कर दो पहले यहां देखो अलग अलग टाइप है ना अट्रमेट कर देगा देखो अब लिख एडी से आग एकदम कॉंटिनुव में आ गया अब फिस्ट क्लिक करके अश्यंडिंग कर दोगे ना ओकी कर दोगे डेटा पुरा-पुरा सई करम में आ जाएगा ठीक है अब हम बात करेंगे यहां पे कुछ सब्सक्राइब करेंगे इसका बात यहां पर ऑप्शन मिलेगा इस्टाइल का आप इस्टाइल करो टेक्स का जो इस्टाइल होता है वह सीज़ है फांड की कलर की बारे में पूछ रहा है तो आप देखो जी सीज़ पर आपने अप्लाई किया यह वाला कलर सभी स्टाइल उ किया वह स्टाइल आप जो कि भी इसके लुग decisions रिदहर बिल्कुल नहीं होंगा है इस स्थैल जोब होता है इस्टाइब आपको एaimer होदे करे आप मदा कर रहे हैं आप मरलक कर से cand delle अवकर करो अब बॉक्स मिलेगा आपने फेस किया ctrl f यहांसे क्या करोगे हो कोई भी matter को आप find कर सकते हो ठीक है ना और ctrl s से क्या करोगे replace कर सकते हो यहांसे कोई word को find किया मानलो मैंने find क्या style आप शिक करना चाहते हो क्लिक करो यहांपको दिख रहा है यहांपे style अब चाहते हो रिप्लेश कंट्रूल f से find h से रिप्लेश स्टाइल के जगए कुछ और लगाना जातो लिग दिया अपने stylus मैंने s मैं यहांपे क्या करूंगा है replace यहांपे style लिखा यह भी replace हो जाएगा ठीक है इस तरीके से यहांपे complete हो जाएगा एक और चीज जानलो यहांपर select कर दिया मसवर्ट के अगर आप चाहते हो कि मैं insert का जो यह बहुत important topic है मैं इससे practical बताऊंगा अगर आप चाहते हो कि यह best session लेके आऊ तो आप comment करके ज़रूर बताना ठीक है बिलते हैं next video में thanks for watching